बॉलीवूर्ड और टीवी शोज की नीज चाहिए तो सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट नीज सबसे पहले पाने के लिए बिग बॉस 14 को लेकर अभी से ही चर्चा शुरू हो गई है और इसके साथ ही कंटेस्टेंस के लिए कई सेलेब्रिटीज के नामों के कयास भी शुरू हो गए है हाल ही में टीवी के एक जाने माने एक्टर का भी नाम इस शोज से जोड़ा जा रहा है जिहां टीवी शो तुझसे है राबता के अथर्व बापत का किरदार निभाने वाले हैंसम हंग एक्टर शगुन पान्डे अब बिग बॉस 14 में नजर आ सकते हैं आपको बता दे कि एक्टर ने सीरिल तुझसे है राबता को बाई बाई कह दिया है वही हाल ही में दिया एक इंटर्व्यू में शगुन ने कहा कि वा बिग बॉस 14 की तयारी में लगे हुए हैं जिहां शगुन पान्डे बिग बॉस के इस सीजन के लिए तयारियों में जुट चुके हैं शगुन ने कहा मैं खुद को मेंचली प्रिपेर कर रहा हूँ मुझे समझा गया है कि घर के अंदर रहने के लिए क्या जरूरी है घर के अंदर कैसे फंक्शन करना है और किस तरह से घर के अंदर टिकना है तो वहीं शो को कैसे जीतना है मुझे सिर्फ घर के अंदर जाकर पॉपुलारिटी गेन करके नहीं आना है बलकि अंदर जाकर कुछ अच्छा करना है इसके लिए मैं बिग बॉस के पिछले कुछ सीजन्स को देख रहा हूँ मैंने प्रिंस नरूला से इस बारे में बात की है प्रिंस मेरे भाई जैसा है शगुन पांडे की बिग बॉस 14 में जाने की खबर से उनके फैंस काफी एकसाइटेड होगा है अब देखना यह होगा कि क्या शगुन बिग बॉस 14 के घर में नज़र आएंगे तो वहीं आपको बता दे कि शगुन से पहले बिग बॉस 14 के मेकर्स ने भाबी जी घर पर है कि अंगूरी भाबी याने की शुभांगी आत्रे और एक्टरस सुर्भी जोती को भी शो के लिए अप्रोच किया है बिग बॉस से जुड़ी ऐसे ही लेटेस अपडेट्स के लिए बने रही हमारे साथ और अगर आप कोई न्यूस पसंद आई तो लाइक, शेर और कमेंट करे सब्सक्राइब कीजे हमाल चैनल लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए